हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे ही होंगे। आज आपके लिए अच्छी बात यह है कि अब आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। उसका लिंक मैंने मेरे चैनल के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, तो वहाँ जाकर मुझे आप फॉलो कर सकते हैं। आज हम इस वीडियो में करेंगे what is Victorian age and what is characteristic of Victorian age. बहुत से जो स्टूडेंट्स होते हैं वो इस चैप्टर को देखते हैं तो वो सोचते हैं कि अरे ये क्या आ गया, ये तो बहुत बड़ा मुश्किल चैप्टर है, इसको हम कैसे करेंगे। लेकिन टेंशन वाली कोई बात नहीं है, ये जो चैप्टर है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग और फेमस टॉपिक है और ये आपको पता लग जाएगा इस वीडियो के एंड में जब आप इस वीडियो को देख लेंगे। अब क्वेश्चन ये उठता है कि व्हाट इज़ Victorian era. पहले एक क्वीन हुआ करती थी बासानो नाम से, और वो विक्टोरिया की क्वीन थी। उसका जो जन्म है वो 1837 में हुआ था और जो उसकी डेथ है वो 1901 में हुई थी। और उसी का जो टाइम पीरियड था जन्म से लेकर डेथ तक, उसी के जो टाइम पीरियड को Victorian age कहा गया, विक्टोरियन एरा कहा गया। और ये जो टाइम पीरियड था उसमें बहुत सारे चेंजेस हुए, इवेंटफुल डेवलपमेंट्स हुए और ये development art, literature, technology, religion, politically और, और इकोनॉमिकली हुए। और कभी-कभी इसे इंग्लैंड के दूसरे रेनेसा के नाम से भी जाना जाता है। और यही वो एज है जिसमें सबसे ज़्यादा सुधार हुए थे और ट्रांजिशन हुए थे। और इस एज में ब्रिटिश जो कॉलोनियल एम्पायर है उसमें बहुत बड़ा डेवलपमेंट हुआ था, वहीं पर उसके सबसे ज़्यादा सुधार हुए थे। और इसी एज में विश्वास और डाउट भी सबसे ज़्यादा हुए थे। और इसी एज को मोरालिटी, हाइपोक्रेसी और poverty, idealism, materialism of progress and decline of splendour and squalor की एज भी बोला गया है। यही बताया गया है कि यहाँ पर इसी एज में सबसे ज़्यादा गरीबी भी, हिपोक्रेसी भी और आइडियलिज्म भी बहुत ज़्यादा था और डेक्लाइन ऑफ स्प्लेंडर भी था। और आइए अब इस एज की जो मेन फीचर्स हैं उनको भी देख लेते हैं। द डेवलपमेंट ऑफ साइंस. इस एज में फिजिकल साइंस में बहुत बड़े चेंजेस हुए थे और डेवलपमेंट भी हुए थे। और ये जो एज है वो साइंटिफिक लिटरेचर का बहुत बड़ा परिणाम है। और ये जो एज है, युग है, इसमें डार्विन्स की प्रजाति के रूप में बहुत सारे जो निर्माण कार्य हैं वो सामने आए और बहुत से जो साइंटिफिक कार्य हैं वो सामने आए। उनका बहुत बहुत से साइंटिफिक कार्यों का निर्माण हुआ।
इसमें कोई डाउट नहीं है कि जो Victorian age के साइंटिस्ट हैं उन्होंने नेचर को समझा, लेकिन उन्होंने उतना नेचर को नहीं समझा जितना कि वर्ड्सवर्थ ने समझा था। उनके साइंटिस्ट के लिए तो जो नेचर है वो सिर्फ एक मकड़ी या फिर खरपतवार की तरह थी, नॉन ह्यूमन के रूप में, और उसमें किसी प्रकार की भी छाट काट नहीं की जाती और उसको ऐसा ही पढ़ा जाता था। कहने की बात ये है कि जो Victorian age के साइंटिस्ट हैं उन्होंने नेचर के बारे में उतना नहीं पढ़ा, उतना नहीं समझाया और ना ही उसके बारे में इतना जान पाए जितना कि वर्ड्सवर्थ ने पढ़ा है या फिर हमको बताया है। स्पिरिचुअल डिस्टरबेंस Victorian era में साइंस के जो डेवलपमेंट है उसका एक कारण ये भी है कि वहाँ पर स्पिरिचुअल डिस्टरबेंस हो गया, चारों तरफ संदेह हो गया, अशांति फैल गई, जिसके कारण साइंटिफिक डेवलपमेंट हो गया। धार्मिक रूप से लोग एक दूसरे के खिलाफ हो गए, ऊंच नीच का फर्क करने लगे, जाति पाति में विश्वास करने लगे। Only a handful of writers, इनमें से कुछ ही राइटर्स थे यहाँ पर Victorian age में जो कि रिमेन अनडिस्टर्ब रहे, और उनमें से एक ब्राउनिंग भी था और उन्होंने लिखा है God's in his heaven all's right with the world. God है जो वो हेवन में है और गॉड के बिना इस वर्ल्ड में कुछ भी गलत नहीं हो सकता। ये जो वर्ल्ड है वो सब राइट है और इस वर्ल्ड के साथ सब कुछ अच्छा ही होगा। इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन, काम की तलाश में लोग गाँव से शहर आने लगे और जो वहाँ पर फैक्ट्रियाँ थी और कारखाने थे उनमें लोगों की संख्या ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ गई और नए नए कारखानों और फैक्ट्रियों का निर्माण हुआ। लेकिन वहाँ पर एक कमी भी आई कि जो छोटे बच्चे चौदह साल से नीचे थे उनको भी काम करना पड़ता था और उनकी जो शिक्षा है उसमें भारी गिरावट आई। अगला पॉइंट है गाइस वुमेन क्वेश्चनिंग। ये जो Victorian age है, विक्टोरियन एरा है, इसमें वुमेन एग्जिस्ट पर एक सबसे बड़ा सवाल था। यहाँ पर जो इकोनॉमिकली ग्रोथ हो रही थी, फॉरेन रिलेशन बन रहे थे, लेकिन इन सब का क्या फ़ायदा जब एक वुमेन है जो वो अपने नोवेल को पब्लिश ही नहीं करवा सकती थी। और वहाँ पर एक आयरनी भी थी कि इन सब के ऊपर एक औरत ही थी जो कि विक्टोरिया की रानी थी।
अगला जो पॉइंट है गाइज वो है यूटिलिटेरियनिज्म। इसको हिंदी में उपयोगितावाद कहा जाता है, जिसमें एक रीडर को खुश किया जाता है। उस रीडर को खुश करने के लिए नॉवेल्स लिखे जाते हैं और उन नॉवेल्स में कितनी भी मुश्किलें आई, कितनी भी बाधाएँ आई, लेकिन जो एंड है उसमें लव और जो उस लव ही जीतता था और रोमांटिकिज्म होता था, रोमांटिक पोएट्री होती थी। लेट विक्टोरियन नॉवलिस्ट में जो थॉमस हार्डी हैं वो बहुत ही बड़े नॉवलिस्ट हैं और Rudyard Kipling, Lewis Carroll, Henry James और जोसेफ कॉनराड ये भी थॉमस हार्डी की तरह लेट विक्टोरियन नॉवलिस्ट हैं।